सोशल मीडिया पर इन दिनों देश के दो दिग्गज यूट्यूबर sandeep maheshwari और vivek bindra के बीच में बहस चल रही है। पूरे इंटरनेट पर दोनों का कथित झगड़ा काफी सुर्खियों में है। ये पूरा झगड़ा कथित Scam से शुरू हुआ था। अब दोनों यूट्यूबर सार्वजनिक तौर पर एक दूसरे के सामने आ गए हैं। खुलेआम वीडियो डालकर एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं। मामला लीगल एक्शन तक जा पहुंचा है। आखिर देश के दो बड़े यूट्यूबर आमने सामने कैसे आ गए? दोनों के बीच चल रही तू तू मैं मैं की असल वजह क्या है? आइए बताते हैं। सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि sandeep maheshwari और vivek bindra हैं कौन। sandeep maheshwari देश के जाने माने मोटिवेशनल स्पीकर हैं। वो बड़े यूट्यूबर हैं। sandeep maheshwari के यूट्यूब पर 22.3 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं। वो कई हस्तियों के इंटरव्यू भी करते हैं। वहीं dr vivek bindra खुद को बिजनेस गुरु बताते हैं। उनके यूट्यूब पर कई चैनल हैं। वो लोगों को मार्केटिंग और बिजनेस के गुर सिखाते हैं। दोनों यूट्यूबर्स के बीच बवाल एक कथित Scam को लेकर शुरू हुआ। दरअसल 11 दिसंबर को sandeep maheshwari ने यूट्यूब पर एक वीडियो अपलोड किया। इस वीडियो में उन्होंने बिग Scam एक्सपोज करने का दावा किया। वीडियो में वो बिजनेस सिखाने के नाम पर हजारों रुपए के कोर्स खरीदने वाले लोगों के बारे में बात कर रहे थे। उन्होंने इसे एक बड़ा Scam बताया। वीडियो में वो दो लड़कों से बात कर रहे हैं। एक लड़का बताता है कि उसने एक बड़े यूट्यूबर से पचास हजार रुपये में एक कोर्स खरीदा, वहीं दूसरे ने बताया कि उसने इसके बदले में पैंतीस हजार रुपये दिए। लड़कों ने बताया कि उन्हें इस कोर्स को आगे के लोगों को बेचने के लिए कहा जाता है। ये एक तरह का मल्टीलेवल मार्केटिंग है। इसके बाद sandeep maheshwari ने इसे एक तरह का Scam बताया और कहा कि इसे रोका जाना चाहिए। हालांकि 10 मिनट के इस वीडियो में उन्होंने किसी भी बिजनेस गुरु का नाम नहीं लिया था। वीडियो अपलोड होने के बाद सोशल मीडिया पर sandeep maheshwari और hashtag stop vivek bindra trend करने लगा। इसके बाद अगले दिन sandeep maheshwari ने यूट्यूब के कम्युनिटी पोस्ट में दावा किया कि कुछ लोग मेरी टीम पर वीडियो हटाने का दबाव बना रहे हैं। उन्होंने कहा कि वो किसी भी हालत में वीडियो नहीं हटाएंगे। उन्होंने दावा किया कि Scam का खुलासा करने वाले शख्स को भी बयान बदलने के लिए बहुत सारे कॉल्स आ रहे हैं। मुझे लग रहा है कि ये खराब होने वाला है, लेकिन मैं इसके लिए तैयार हूँ, क्योंकि मैं ये स्टैंड हमारे समाज के लिए ले रहा हूँ। यहाँ तक vivek bindra का नाम सामने नहीं आया था, लेकिन इस पोस्ट के बाद vivek bindra ने एक पोस्ट किया और sandeep maheshwari को खुली चुनौती दे दी। इसके बाद vivek bindra और sandeep maheshwari सार्वजनिक तौर पर आमने सामने आ गए। sandeep maheshwari ने दावा किया कि vivek bindra ने उनकी टीम को लीगल एक्शन की धमकी दी है। उन्होंने पोस्ट करते हुए कहा, मेरे प्यारे विवेक, एक तरफ से आपने मेरी टीम को लीगल एक्शन की धमकी दी और दूसरी तरफ से आपने मेरे घर पर अपने कर्मचारियों को भेजा, वो भी एक बार नहीं, बार बार। क्या आपको सच में लगता है कि मैं आपकी धमकियों से डरता हूँ? उन्होंने आगे कहा कि सारे यूट्यूबर अब आपको खुलकर एक्सपोज करेंगे।
आपका नाम लेकर बड़ा बिजनेस के बारे में खुलकर बात करेंगे। इसके बाद पाँच दिन पहले उन्होंने फिर से एक वीडियो अपलोड किया। sandeep maheshwari के बाद इस जुबानी जंग में खुद vivek bindra कूद गए। उन्होंने यूट्यूब पर एक वीडियो अपलोड किया और sandeep maheshwari पर कई आरोप लगाए। उन्होंने कहा, आपने लोगों के प्यार का गलत फायदा उठाया, आपने दूसरी साइड से नहीं पूछा। अगर आप इसे Scam कह रहे हैं तो दूसरी साइड का भी पक्ष जान लेते। कभी भी ऐसा काम मत करो जिससे इतने सारे लोगों की रोजी रोटी पर संकट आ जाए। बिंद्रा ने आरोप लगाते हुए कहा कि आपका बिजनेस मास्टरी का कोई वीडियो दो लाख से ऊपर नहीं जा रहा था, इसलिए आपने Scam डाला तो पचास लाख पर चला गया। उन्होंने ये भी कहा कि आने वाले दिनों में वो sandeep maheshwari को एक्सपोज करेंगे। ये मामला यहाँ भी थमा नहीं। sandeep maheshwari ने फिर एक वीडियो अपलोड किया और कहा कि वो अपने यूट्यूब चैनल से एड रेवेन्यू जनरेट करेंगे और उसका इस्तेमाल करके vivek bindra के Scam के खिलाफ लीगल टीम हायर करेंगे। उन्होंने लोगों से भी इस कथित Scam के खिलाफ एफआईआर करने और सोशल मीडिया पर ट्रेंड चलाने की अपील की। माहेश्वरी ने वीडियो में आरबीआई के कुछ सर्कुलर दिखाकर बिंद्रा की स्कीमों को Scam बताया। इसके साथ ही उन्होंने कम्युनिटी पोस्ट में कहा कि हमने किसी का नहीं लिया था, लेकिन vivek bindra ने सोचा कि हम उनसे डरते हैं। वहीं उन्होंने आरोप लगाया कि बिंद्रा ने उनके घर और ऑफिस में लोगों को भेजा। sandeep maheshwari और vivek bindra दोनों ही देश के जाने माने यूट्यूबर हैं, जिन्हें करोड़ों लोग फॉलो करते हैं। दोनों के फॉलोअर्स में बड़ा हिस्सा युवाओं का है। ऐसे में जब वो दोनों एक दूसरे के खिलाफ जुबानी जंग कर रहे हैं तो उनके फॉलोअर्स कैसे चुप रह सकते हैं। लोग यूट्यूब पर वीडियो बना रहे हैं और इस मामले को उठा रहे हैं। वहीं ट्विटर पर कई दिनों से ये मामला ट्रेंड कर रहा है। अब आगे देखना और भी दिलचस्प होगा कि क्या होता है। बने रहे हमारे साथ।